Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. So आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आपका 2021 का जो question Bank रिलीज किया गया था फ्रॉम एससीईआरटी, जो Maharashtra state syllabus, Maharashtra state board है, उन्होंने जो last year question bank launch किया था उसी का solution हम देखने जा रहे हैं। मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ कि सिर्फ question Bank करके जाएंगे तो पास होंगे क्या मैम? नहीं, ये question Bank आपके रिविजन पर्पस के लिए है, प्रैक्टिस पर्पस के लिए है। जिन बच्चों ने साल भर कुछ नहीं पढ़ा है due to X Y Z reason और वो अब पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं, तो उनके लिए मैं एक चीज़ बोलूँगी कि अगर कुछ भी नहीं पढ़ा है तो एटलीस्ट एक्सरसाइज के क्वेश्चंस करके जाओ और question Bank के क्वेश्चंस करके जाओ, it will be more than sufficient. लेकिन जिन बच्चों ने साल भर पढ़ाई की है तो question Bank को आप सिर्फ रिविजन के लिए यूज करेंगे, क्योंकि question Bank में आपको क्वेश्चन का फॉर्मेट समझ में आता है और बहुत सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी आपको इधर पे आंसर दिया गया है। मैं बस आपको ये बताने वाली हूँ कि आपके मार्क्स कहाँ कहाँ कट होते हैं, कहाँ कहाँ आप गलतियां करते हैं। हर एक चैप्टर का question Bank हम डिस्कस करेंगे। आपको हफ्ते में 2 से 3 solution या उससे ज़्यादा solution देने का मैं ट्राई करूंगी। ओके ऑल राइट, तो चलो, और इसको डाउनलोड कैसे करना है question Bank को, ये मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बता दिया है। ऊपर आपको आई बटन के पास वीडियो आ रही होगी या डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, how to download question bank. तो आप वो वीडियो देखो और डाउनलोड कर लो question Bank को। ऐसा मत बोलना ma'am send this question bank on Telegram group, नहीं सेंड हो रहा है, मैंने ट्राई किया नहीं हो रहा है, तो आप खुद डाउनलोड करो। ओके ऑल राइट, सो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे फर्स्ट चैप्टर के साथ। आपको यहाँ पर MCQ, 1 sentence, 2 mark, 3 mark, 4 mark, हर एक टाइप के क्वेश्चंस दिए गए। सबसे पहला क्वेश्चन हमको दिया गया है, देखो आपको कौन से कौन सी चीजें बताई गई हैं, क्वेश्चन का टाइप बताया गया है, क्वेश्चन का मार्किंग स्कीम दिया गया है, चैप्टर नंबर दिया गया है और इसका solution कौन से पेज पे है वो भी दिया गया है। सब कुछ रेडीमेड है आपके question Bank पे, आपको सिर्फ और सिर्फ डाउनलोड करके पढ़ना स्टार्ट करना है। सो, सबसे पहला क्वेश्चन अपना क्या है, the outer layer of pollen grain is thick and it is made up of non non biodegradable substance. ये तो टीचर्स का फेवरेट क्वेश्चन है, sporopollenin. So this is the right answer. देखो एमसीक्यूज के आंसर आपको ऑलरेडी बुलेट करके दिए गए, यानी बोल्ड करके दिए गए। स्पोरोडर्म यानी कि दो जर्म, अपना पोलन ग्रेन का जो दो लेयर्स होता है, एक एक्साइन एक intine. This is also right answer. ये सारे आंसर्स आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो पेज नंबर दिया गया है, तो वीडियो को लंबा नहीं रखेंगे, अननेसेसरी आपका टाइम सेव करेंगे। जिनको question Bank डाउनलोड करने के लिए कंटाला आ रहा है वो स्क्रीनशॉट लेते जाओ या पॉज कर करके आंसर्स लिखते जाओ, तो आपकी राइटिंग प्रैक्टिस भी हो जाएगी। The number of meiotic and mitotic divisions necessary for development, कितना मियोसिस और कितना माइटोसिस होना चाहिए एक फीमेल गैमेटोफाइट बनाने के लिए। देखो पेज नंबर 5 पे दिया गया है, चलो देखते हैं। माइटो फीमेल गैमेटोफाइट बनाने के लिए कितना मियोसिस होना चाहिए, एक मियोसिस और 1 2 3 माइटोसिस, तब जाके आपको एक मेच्योर एम्ब्रियो सैक मिलता है। So 1 meiosis and 3 mitosis. फिर identify the odd one, pollinating agents कौन से कौन से हैं। ये वाला जो पॉलिनेशन है ये ऑर्निथोफिली यानी कि बर्ड्स करते हैं और बाकी के सारे के सारे बैट्स करते हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ तो आपको तसल्ली हो जाएगी। पेज नंबर 8 पे आपको इसका solution दिया गया है, ठीक है। ये देखो।
पेज नंबर 8, हाँ ये देखो ऑर्निथोफिली बॉटल ब्रश ट्री में पॉलिनेशन करते हैं और जो बैट्स होते हैं वो kadamba tree, bael tree and sausage tree में करते हैं। सो ऑर्निथोफिली वाला ऑड वन आउट है क्योंकि बाकी सारे पॉलिनेशन बैट्स कर रहे हैं। So this is the right answer. Okay, इसीलिए मैं आपको बोलती हूँ एग्जाम्पल्स याद रखो। In vitro pollination, in vitro pollen germination and pollen tube elongation can be induced by, ये हमने पढ़ा था। देखो पेज नंबर 9 में आपको दिया गया है कि अगर आपको पोलन ग्रेन जल्दी से जल्दी जर्मिनेट करना है तो आप कौन सा शुगर यूज कर सकते हो। देखो सुक्रोज, इधर देखो आपको आंसर दिया है, sucrose induces pollen germination. So sucrose sugar use करके हम पोलन ट्यूब जल्दी ग्रो कर सकते हैं। Self incompatibility is found in flowers of plants Thea, ये भी आपको पेज नंबर 9 में दिया गया है सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी का आंसर, ये देखो थिया। एग्जाम्पल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग एग्जाम्पल को बहुत हल्के में लेते हो। पोरोगैमी जब मतलब पोरोगैमी मतलब क्या होता है, जब आपका पोलन ट्यूब माइक्रोपाइल से एंटर करता है। किधर से एंटर करता है, ये देखो माइक्रोपाइल से एंटर करता है, तो इसको बोलते हैं पोरोगैमी। और dash is an example of helobial endosperm. Helobial endosperm का एग्जाम्पल क्या आएगा, पेज 11। देखो फटाफट बता रही हूँ, जिसको वीडियो फास्ट लग रही है वो लोग स्लो करके देखो। हेलोबियल एंडोस्पर्म का एग्जाम्पल आएगा Asphodelus, yes Asphodelus. Then next single shaped cotyledon, ये तो आपको आग बंद करके याद होना चाहिए कि मोनोकॉट्स का जो कॉटिलिडॉन होता है उसको स्कूटेलम बोलते हैं। The example of dicot endospermic seed is castor. Okay, हमने पढ़ा था ना डाइकॉट सीड मोनोकॉट सीड, ये देखो मोनोकॉट सीड के सिंगल शेप कॉटिलिडॉन को स्कूटेलम बोलते हैं और डाइकॉट सीड का एग्जाम्पल क्या आएगा यहाँ पे, ये देखो कैस्टर, ये देखो मिला। This is the example of dicot seed. Endospermic क्या बोला है, एंडोस्पर्मिक बोला है, मतलब जिसका एंडोस्पर्म खत्म नहीं होता है। ये देखो एंडोस्पर्मिक सीड, यस ओके। अब सिंगल सेंटेंस आंसर्स, इसके भी आंसर्स आपको रेडीमेड मिलेंगे। देखो बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे अरे यार फालतू का वीडियो देख के क्यों टाइम पास कर रहे हैं। अगर आपको टाइम पास लग रहा है आप वीडियो मत देखो, ये वीडियो उन बच्चों के लिए जिन्होंने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है, इसीलिए मैं उनको बता रही हूँ कि आपको आंसर्स कहाँ पर दिए गए आप, और मुझे थोड़ा जल्दी आंसर मिल रहा है क्योंकि मैंने टेक्स्ट बुक पढ़ा है, आपने टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ा, इसीलिए आपको सारे आंसर्स इधर एज इट इज दिए हुए हैं। सिंगल सेंटेंस आंसर्स 1 मार्क के होते हैं, ये आपके कीवर्ड है, आपको सेंटेंस फ्रेम करके सिर्फ इतना पॉइंट्स लिखना होता है। तो यहाँ पे आपको सब रेडीमेड आंसर दिया गया, आपको टेक्स्ट बुक में ढूंढने की जरूरत नहीं है। Why anther is called as tetrasporangiate structure, क्योंकि एंथर के पास 4 पोलन सैक होते हैं in dithecous anther. Explanation is given on page number 3। तो बस इतना आपको लिखना है। Why anther is called tetrasporangiate structure, the anther is called, ऐसे लिखोगे, the anther is called as tetrasporangiate structure because it contains, it has presence of, या it shows, it shows presence of 4 pollen sac in dithecous anther. बस हो गया। डायथेकस में इधर ओ लिख दो, स्पेलिंग अपने टेक्स्ट बुक में डायथेकस का स्पेलिंग में ओ लिखा है ना, ये देखो पेज नंबर 3 पे जाते हैं।
ये देखो डायथेकस एंथर, इधर देखो किधर गया, टेट्रास्पोरेंजिएट क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि डायथेकस एंथर में हमको चार पोलन सेक देखने को मिलता है, वन टू थ्री फोर, इसलिए। Okay, at which stage pollen grains are shed from anther. देखो ये अपने को पेज नंबर फोर के लास्ट लाइन में दिया था कि अपना जो मैक्सिमम एंजियोस्पर्म्स होते हैं उनमें पोलन ग्रेन कौन से स्टेज में शेड किया जाता है, तो पेज नंबर फोर में दिया गया है अपने को। इधर देखो, यस ये देखो इधर गया, हम्म Yes, the pollen grains are shed from the anther at this two-celled stage in most of the angiosperms. तो most of the angiosperms में पोलन ग्रेन इसी स्टेज में रिलीज किया जाता है, इस स्टेज में बोल सकते हो आप, ठीक है, टू सेल्ड स्टेज यानी जब दो गैमेट्स बनते हैं। वेजिटेटिव नहीं नहीं इस स्टेज में रिलीज किया जाता है, इस स्टेज में जहाँ पे आपको वेजिटेटिव सेल भी देखने को मिल रहा है और ये जनरेटिव सेल है। आगे जाके ये जब पिस्टल स्टिग्मा के ऊपर बैठेगा, जब ये फ्लावर के स्टिग्मा के ऊपर बैठेगा तो ये पोलन ट्यूब वगैरह बनाएगा और फिर मेल गैमेट्स का फॉर्मेशन करेगा। तो मोस्ट एंजियोस्पर्म्स में हमको ये वाला स्टेज देखने को मिलता है। This is very favourite question of teachers. फिर next, what is hilum with respect to ovule. तो हीलम क्या होता है? प्लेस ऑफ अटैचमेंट। ये देखो जहां पे आपका फ्यूनिकल आपके इंटीग्यूमेंट के साथ अटैच हो रहा है, उस पार्ट को हम बोलते हैं place of attachment of funicle with main body of ovule. Next, what is protandry? Pro मतलब फर्स्ट और एंड्री मतलब एंड्रोशियम। तो जब आपका एंड्रोशियम पहले मैच्योर होता है, ये हमने डाइकोगेमी में पढ़ा था, जब आपका एंड्रोशियम पहले मैच्योर होता है then gynoecium, it is known as protandry. Next, name any one plant in which double fertilization was discovered. Fritillaria and Lilium. S D Nawashi ने डिस्कवर किया था ये। Why fertilization process in angiosperm is called as double fertilization? क्योंकि इसमें दोनों मेल गैमेट्स यूज होते हैं। एक मेल गैमेट किसको फर्टिलाइज करता है? एग सेल को, और दूसरा मेल गैमेट किसको फर्टिलाइज करता है? सेकेंडरी न्यूक्लियस को। इसीलिए हम प्लांट में डबल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। ओके, बहुत सारे बच्चों को क्वेश्चन डाउट होता है कि मैम फर्टिलाइजेशन प्रोसेस एक्सप्लेन करने बोला है तो फर्स्ट चैप्टर वाला आएगा या ह्यूमन आएगा? अगर डबल फर्टिलाइजेशन वर्ड यूज किया है मतलब प्लांट फर्टिलाइजेशन, और सिर्फ फर्टिलाइजेशन बोला है मतलब human fertilization. Okay, what is the most common type of endosperm in angiospermic families? So सबसे कॉमन टाइप कौन सा होता है? न्यूक्लियर टाइप, क्योंकि देखो इधर अपने को दिया है, one second I will show you. ये देखो, it is the most common type found in 161 angiospermic uh, families. First line में ही दिया गया है। Yes, okay. What is the role of suspensor during development of embryo? Suspensor का क्या काम होता है बच्चों? ये देखो, ये अपना सस्पेंसर सेल है। ये क्या करता है? ये अपने एम्ब्रियो को, ये जो अपना एम्ब्रियो है इसको ऊपर ऊपर पुश करता है। ऐसा अपना ओव्यूल है, इधर पे अपना एंडोस्पर्म है और इधर पे अपना ऐसा एम्ब्रियो है और ये नीचे अपने सस्पेंसर सेल है। तो ये अपना जो मेन एम्ब्रियो है इसको ऊपर ऊपर, दही अंडी में कैसे ऊपर ऊपर मटके के पास ढकेलते हैं, वैसे एम्ब्रियो को एंडोस्पर्म के पास ढकेलने के लिए सस्पेंसर ऊपर ऊपर हाइट देता है, हेल्प करता है। It pushes the embryo into the endosperm. Next question, what is adventive polyembryony?
मतलब when embryo develops from somatic cells और इंटीग्यूमेंट्स, मतलब नॉर्मल एम्ब्रियो के साथ साथ आपको सोमैटिक सेल, न्यूसेलस या इंटीग्यूमेंट से एक्स्ट्रा एम्ब्रियो जब मिलते हैं उसको बोलते हैं adventive polyembryony. Name the hormone which is produced by unfertilized ovary responsible for enlargement of ovary, auxin. Ma'am ये तो बहुत अच्छे से याद है, सेवन चैप्टर में भी पढ़ा और इसमें भी मैंने बताया था। Indole three acetic acid is the chemical name and natural name is auxin. Okay चलो टू मार्क क्वेश्चन पे आते हैं फटाफट। आपको डायग्राम ड्रॉ करने बोला है, चार लेबल्स ड्रॉ करने, इसका diagram page number three, well label diagram of TS of anther. तो ये रहा आपका TS of anther page number three पे। मैंने आपको बोला भी था इंपॉर्टेंट डायग्राम और क्वेश्चन वाली वीडियोस में मैंने बताया है, this is very important diagram. तो सिर्फ ये डायग्राम ड्रॉ करना है और चार लेबल करने हैं। कौन से चार लेबल इंपॉर्टेंट है? Tapetum, sporogenous tissue, epidermis and endothecium. ये वाला लेबल नहीं किया तो भी चलेगा, ये वाला लेबल नहीं किया तो भी चलेगा, एक्स्ट्रा लेबल किया तो चलेगा, लेकिन कम लेबल किया तो नहीं चलेगा। दो मार्क्स के लिए चार लेबल्स कंपलसरी है। Describe the structure of pollen grain. Pollen grain का स्ट्रक्चर डिस्क्राइब करने के लिए बोला गया है। तो आपको सबसे पहले तो अगर आप ये डायग्राम बना देते हैं, ये एक सिंगल डायग्राम, ये देखो ये वाला डायग्राम अगर आप बना देते हो ना तो बहुत अच्छा हो जाएगा, प्रेजेंटेशन अच्छा होता है इससे, ठीक है। हालांकि डायग्राम का कोई मार्क्स नहीं है, बट बनाओगे तो अच्छा रहेगा। तो आपको क्या क्या बताना है इसके एक्सप्लेनेशन में कि पोलन ग्रेन के कौन से कौन से वॉल लेयर्स होते हैं, एक्साइन और इंटाइन के बारे में बताओगे। उस वो हेप्लॉइड होता है और आगे जाके पोलन ग्रेन क्या करता है, दो गैमेट्स बनाता है। और इस ये पोलन ग्रेन कैसे बना, मियोसिस के थ्रू बना, यानी कि अपने एंथर के जो पैरेन्काइमा टिश्यू थे, ये देखो अपने एंथर के अंदर जो पैरेन्काइमा टिश्यू होते हैं वो आर्केस्पोरियल सेल्स बनाते हैं, और आर्केस्पोरियल सेल्स से आगे जाके आपका क्या बनता है, स्पोरोजिनस टिश्यू बनता है, स्पोरोजिनस सेल लेयर। और फिर जिसके वजह से माइक्रोस्पोर मदर सेल्स बनते हैं, और जिसके वजह से ये देखो माइक्रोस्पोर, ये देखो मदर सेल्स बनते हैं और मदर सेल से आपका माइक्रोस्पोर टेट्राड बनता है, और फिर यही आगे जाके आपके पोलन ग्रेन्स बनते हैं। तो मियोसिस के थ्रू ये फॉर्म हुए हैं। इसका पूरा रेडीमेड आंसर आपको नोट्स में मिल जाएगा। Okay next, draw a well labelled diagram of male gametophyte of angiosperms. यहाँ पे आपको सिर्फ डायग्राम ड्रॉ करने के लिए बोला गया है। सो, डायग्राम के लिए वन मार्क है और लेबल्स के लिए आपको कम से कम टू करेक्ट लेबल्स का आपको हाफ हाफ मार्क ईच मिलेगा। Page number four, well label diagram of male gametophyte. Male gametophyte मतलब क्या बोला गया है पेज नंबर फोर पे, male gamete, tube nucleus and pollen tube, each mark. देखो ये वाला, this is your male gametophyte, ये देखो ये, this is your male gametophyte. Tube nucleus बताना है, मेल गैमेट्स बताना है, पोलन ट्यूब बताना है। So this is very important. Okay all right, male gamete, tube nucleus, pollen tube. Okay all right, next, describe the structure of female gametophyte. Describe करने के लिए बोला गया है तो आप डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो अच्छा है, लेकिन डायग्राम में कौन सा डायग्राम ड्रॉ करना है, सिर्फ फीमेल गैमेटोफाइट बोला है बच्चा, तो सिर्फ आपको ये वाला डायग्राम ड्रॉ करना है। देखो सिर्फ ये वाला, this is your female gametophyte. इतना डायग्राम ड्रॉ कर दो और इसको एक्सप्लेन कर दो कि मैच्योर फीमेल गैमेटोफाइट में आपको क्या देखने के लिए मिलते हैं? यस, आपके तीन एंटीपोडल सेल्स एक पोलर रीजन में, दो और तीन सिनर्जिड्स नीचे, मतलब तीन सेल्स नीचे, जिसमें से एक अपना एग अपैरेटस है, सॉरी एग सेल है और दो अपने सिनर्जिड्स है। ये तीनों मिलके एग अपैरेटस बनाते हैं। सिनर्जिड्स का काम होता है फिलीफॉर्म अपैरेटस बनाना जो पोलन ट्यूब को अट्रैक्ट करेगा। सेंटर में दो पोलार न्यूक्लियाई होते हैं जो फर्टिलाइजेशन के टाइम पे फ्यूज हो जाते हैं और इसको हम बोलते हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस, क्योंकि यहाँ पे मेल गैमेट का सेकेंड गैमेट फर्टिलाइज करता है। तो आपको बस इसको चार पॉइंट में एक्सप्लेन करना है। तो क्या क्या एक्सप्लेन करोगे? एंटीपोडल सेल्स, सिनर्जिड्स का एग अपैरेटस एक्सप्लेन करोगे। एग अपैरेटस में क्या क्या होता है? एक एग सेल होता है जो मेन फीमेल गैमेट है, दो सिनर्जिड्स होते हैं। सिनर्जिड्स को फिलीफॉर्म अपैरेटस बोलते हैं क्योंकि ये पोलन ट्यूब को अट्रैक्ट करने का काम करते हैं। सेंटर में दो पोलार न्यूक्लियाई होते हैं जो फर्टिलाइजेशन के टाइम पे फ्यूज हो जाते हैं और इसको हम बोलते हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस। और आगे जाके ये मेल गैमेट के साथ फ्यूज होके क्या बनाता है? प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, जो एंडोस्पर्म बनाएगा। सो ऐसे चार पॉइंट्स एक्सप्लेन कर दो, you will get two marks. Next, mention various adaptations for wind pollination. तो आपको ये पेज नंबर सिक्स पे बहुत सारे अडेप्टेशंस मिल जाएंगे। ये देखो यहाँ पे देखो पेज नंबर सिक्स, यस अडेप्टेशंस बोले गए हैं ना, see these are your adaptations, बहुत सारे अडेप्टेशंस। या ये वाले विंड पॉलिनेशन बोले गए हैं, तो विंड पॉलिनेशन के आपको चार अडेप्टेशंस यहाँ दिए गए, चार से पांच अडेप्टेशंस दिए गए, इसमें से कोई भी चार अडेप्टेशंस आपको लिखने हैं। Okay, what are the different adaptations? देखो ये वाला नहीं लिखना है, ये ये अडेप्टेशन लिखना है। Next question, what are the different adaptation showed by bird pollinated? Same again bird pollination के लिए ये वाले अडेप्टेशंस आ जाएंगे। ये देखो किधर गए अडेप्टेशंस, चार पॉइंट चार, चार पॉइंट दो marks. Next, explain heterostyly and herkogamy with example. तो पेज नंबर नाइन में आपको दिया है, मैंने आपको लेक्चर में भी एक्सप्लेन किया था। हेट्रोस्टाइली क्या होता है? जब आपके फीमेल का जो स्टिग्मा के नीचे स्टाइल होता है, मतलब ये देखो ये अपना स्टाइल है और ये अपना ओवरी है, तो स्टाइल और एंथर का लेवल अगर मैच नहीं किया तो पॉलिनेशन होना पॉसिबल नहीं है। So this is one of the example of heterostyly, जिसका एग्जाम्पल है प्राइम रोज। ओके, और हर्कोगेमी में क्या होता है? मैकेनिकल बैरियर आ जाता है, यानी कि ओवरी ऊपर की तरफ होती है और इसका एंथर नीचे की तरफ होता है। डायग्राम याद करो, पेंटामेरस ओवरी ऊपर पर्पल कलर का फ्लावर दिखाया था मैंने, और उस फ्लावर का एग्जाम्पल क्या आएगा इधर पे? Calotropis. Yes, so this is an example of herkogamy. तो एक एक पॉइंट एक्सप्लेन करो और एग्जाम्पल दो तो आपको टू मार्क्स मिल जाएंगे। Give the significance of double fertilization, ये तो आपको इधर पे एकदम रेडीमेड दिया गया है। ये देखो ये चार पॉइंट्स लिख दो, आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे, एकदम रेडीमेड टेक्स्ट बुक में वर्ड टू वर्ड दिया गया है। Mention significance of fruit and seed formation, fruit and seeds का क्या यूज है, ये देखो चार पॉइंट लिख दो, दो मार्क्स मिल जाएंगे। Give an account of polyembryony, मतलब ये आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है कि पॉली एम्ब्रियोनी क्या होता है। तो यहाँ पे आपको दिया गया है, चार पॉइंट्स आपको लिखना है। क्या क्या लिखना है कि सबसे पहले इसको किसने नोटिस किया था और कौन से स्पीशीज में नोटिस किया था, ये आपका फर्स्ट पॉइंट बन जाएगा। फिर इसके बाद आपको क्या लिखना है कि ये second point, the additional embryo किधर से आते हैं, ये They are associated with ovule of the seed, ये आपका सेकेंड आएगा। फिर थर्ड टाइप में आपको बताना है एक एडवेंटिव पॉलीएम्ब्रियोनी होता है और एक क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियोनी होता है। हो गए चार पॉइंट्स, दो मार्क्स मिल गए। ओके, नेक्स्ट ये देखो इधर पे टाइप्स के लिए हाफ हाफ मार्क है और मीनिंग के लिए हाफ मार्क है, ठीक है। Okay, describe internal structure of anther, diagram is not expected, आपको एंथर का इंटरनल स्ट्रक्चर बताना है। तो तीन लेयर्स बतानी है, एपिडर्मिस, एंडोथीशियम और टेप्टम, और उसमें टेप्टम का स्पेसिफिक फंक्शन बताना है। मिडल लेयर्स के बारे में बताओगे तो भी चलेगा। टेप्टम का फंक्शन क्या होता है उसके स्ट्रक्चर के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, यानी कि टेप्टम का स्ट्रक्चर कैसे कोनिकल है, वो न्यूट्रिटिव काम करता है, वो स्पोरोजिनस टिश्यू से जस्ट कनेक्टेड होता है। किधर गया ये देखो इधर, tapetum is the inner most layer and it encloses sporogenous tissue, इसीलिए ये न्यूट्रिशन आसानी से पास ऑन कर पाता है। ओके, और पोलन मदर सेल के बारे में भी आपको दो पॉइंट्स बताने हैं कि पोलन मदर सेल कैसे बनते हैं, स्पोरोजिनस सेल लेयर से बनते हैं, मियोसिस करके ये पोलन ग्रेन बनाते हैं। आई विल रिकमेंड कि डायग्राम भी रफली ड्रॉ कर दो तो आपको ज़्यादा बेनिफिट हो जाएगा। तीन मार्क्स का क्वेश्चन है। Next, explain the development of female gametophyte. Explain बोला ना मतलब डायग्राम कंपलसरी नहीं रहता, पर बना देने का टाइम है तो बना देने का। साढ़े तीन घंटा मिलेगा आपको पेपर के लिए। ओके, तीन घंटा साढ़े तीन घंटा ऐसा, सत्तर मार्क्स के पेपर के लिए कुछ तीन घंटा और अस्सी मार्क्स के पेपर के लिए साढ़े तीन घंटा, सो बहुत टाइम है। तो डेवलपमेंट कैसे हो रहा है अपने मेल गैमेटोफाइट का, ये आपको एक्सप्लेन करना है। ओके, इनसाइड द एंथर, यानी कि वो जो फ्लो चार्ट मैंने लेक्चर्स के टाइम पे आपको बताया है, और स्टिग्मा के ऊपर कैसे डेवलपमेंट हो रहा है, यानी कि ये देखो इधर वाला पॉइंट आपको एक्सप्लेन करना है, डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट, ये पैराग्राफ बेसिकली आपको एक्सप्लेन करना है। You have to only write this paragraph, that's it. और थोड़ा सा अगर समझो ये लिखा द सेकेंड माइटोटिक डिवीजन, तो ये भी आपको एक्सप्लेन करना है। ये दो दो पैराग्राफ्स आप पॉइंट वाइज लिख दो, that's it, you will get three marks. Okay, all right. Next question, explain water pollination in detail with its type. Water pollination दो टाइप के होते हैं, तो उसका पहले डेफिनेशन लिखो, व्हाट इज हाइड्रोफिली, फिर उसके टाइप लिखो, एक एपी हाइड्रोफिली, एक हाइपोहाइड्रोफिली, और दोनों के एग्जाम्पल्स लिख दो। Give an account of two biotic agents for pollination along with their adaptation. Two biotic agents बोला है, यानी कि आप इंसेक्ट, बर्ड्स, बैट किसी के बारे में भी लिख सकते हो, उनके तीन तीन अडेप्टेशंस लिखो, ओके, फॉर ईच एजेंसी, और एक एक एग्जाम्पल लिख दो, यानी कि बैट और बर्ड्स के बारे में लिख दो या इंसेक्ट और बर्ड्स के बारे में लिख दो, तो उनका आपको सिर्फ नाम बताना है कि कौन सा बायोटिक एजेंट यूज हो रहा है, बैट, ओके, बैट से जो पॉलिनेशन होता है उसको बोलते हैं चिरप्टेरोफिली, या इंसेक्ट से जो पॉलिनेशन होता है उसको बोलते हैं एंटोमोफिली, और उनके तीन adaptation, that's it. Okay, explain any two contrivances. Contrivances जो आपको पेज नंबर एट और पेज नंबर नाइन पे दिए गए, ये देखो।
हाँ, कॉन्ट्रीवेंसेस, एनी, एनी कितना बोला है, एनी टू कॉन्ट्रीवेंसेस बोला है। So one and half for each contrivance, आपको जो अच्छा लगे। यूनिसेक्सुअलिटी मेरा फेवरेट है डाइकोगैमी, क्योंकि इसमें फटाक से याद हो जाता है, और सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी लिख सकते हो, इतना सा लिखने के लिए आपको वन एंड हाफ मार्क्स मिल जाएगा, बट आपको एग्जाम्पल भी लिखना है। Okay, all right, describe the process of fertilization in angiosperm with the help of diagram. So यहाँ पे आपको प्रोसेस के दो मार्क्स हैं और डायग्राम का एक मार्क है। पेज नंबर टेन पे प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन, यानी कि ये वाला डायग्राम आपको बताना है, ठीक है। सो प्रोसेस के लिए आप पाथवे के फॉर्म में बता सकते हो या पॉइंट वाइज बता सकते हो, ठीक है। यहाँ से आपका प्रोसेस स्टार्ट होता है, तो आपको ये पूरा इतना बताना है। ओके, यस, इतना इधर से लेकर इधर तक लिख सकते हो, फिर उसके आगे यहाँ से ये पॉइंट लिख सकते हो, ठीक है। फिर ये पॉइंट भी आपको आगे बताना है। काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है ये। आपको क्या बोला गया है, describe the process of fertilization. तो फर्टिलाइजेशन कैसे हो रहा है, रुको, फर्टिलाइजेशन के लिए आपको इतना सब कुछ बताने की जरूरत नहीं है। फर्टिलाइजेशन के लिए आप डायरेक्ट यहाँ से बता सकते हो, the pollen tube carrying male gametes penetrates, इधर से लेके आप यहाँ तक बता सकते हो कि फर्टिलाइजेशन कैसे होता है। ओके, यहाँ तक, दैट्स इट। ओके, और थोड़ा सा डेफिनेशन भी लिख सकते हो, what is fertilization, syngamy is a type of generative fertilization. Notes में देखो, ये आंसर ना टारगेट के नोट्स से करो, ये आंसर आपको टारगेट के नोट्स में मिल जाएंगे। रेडीमेड आंसर मिल रहा है तो क्यों मगजमारी करना है। ओके, ऑल राइट, और टारगेट नोट्स का पीडीएफ हमने ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप पे दिया हुआ है। Write a note on different type of endosperms in angiosperm. तीन टाइप के एंडोस्पर्म है, एक एक टाइप एक्सप्लेन करो, nuclear, helobial and cellular. Describe the development of dicot embryo. अगर ये आंसर आता है तो याद करो, नहीं आता तो मत याद करो। इसका भी रेडीमेड आंसर आपको टारगेट की नोट्स में मिल जाएगा। Draw a well label diagram of monocot seed. Yes, ये तो अपना फेवरेट है, मोनोकॉट सीड ड्रॉ करके बताने का है। मैंने इंपॉर्टेंट वीडियो में भी बोला था ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है। यस, तो this is your monocot seed का डायग्राम, ठीक है। Okay, explain various categories of apomixis. तो अपोमिक्सिस यानी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अलग अलग कैटेगरीज कौन से, recurrent apomixis, non recurrent apomixis, diplospory, apospory, तो दो दो पॉइंट एक्सप्लेन कर दो। ओके, फोर मार्क का क्वेश्चन आता है, यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर के मदद से एनाट्रोपस ओव्यूल एक्सप्लेन करने बोला है। तो स्ट्रक्चर का टू मार्क्स है, लेबल का टू मार्क्स है और थ्री पॉइंट्स आपको एक्सप्लेनेशन के लिखने हैं। दैट्स इट, दैट्स इट। आपको एनाट्रोपस ओव्यूल के दो या तीन points, two to three points explain करना है बस। Okay, then next anatropous ovule मतलब कौन सा स्ट्रक्चर बच्चा लोग पूछोगे मैम एनाट्रोपस ओव्यूल क्या है, बहुत मार खाओगे। ये देखो, ये है अपना anatropous ovule. Next question, describe the development of female gametophyte. वापिस से इधर पे आपको डायग्राम की मदद से बोला गया है। So process up to seven celled eight nucleate stage sequential diagram. देखो इसके दो मार्क्स, इस मतलब प्रोसेस के दो मार्क्स, थियोरी के दो मार्क्स है। ओके, इधर पे भी थियोरी के दो मार्क्स है और डायग्राम, कौन सा डायग्राम बनाना है, फीमेल गैमेटोफाइट बोला है ना, मतलब ये वाला डायग्राम बनाना है, मेरा फेवरेट डायग्राम, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दो मार्क्स आपको इसके मिल जाएंगे सीक्वेंशियल स्टेप्स में। इसका रेडीमेड आंसर आपको टारगेट नोट्स में मिलेगा, ठीक है।
Give an account of various abiotic agencies used in pollination. Abiotic agency बोला है यानी कि वाटर एंड विंड दो ही है, तो दोनों को एक्सप्लेन करो। अगेन टारगेट नोट, चार मार्क के क्वेश्चन के लिए सीधा टारगेट नोट्स खोलो। ओके, पोलन पिस्टल इंटरेक्शन क्या होता है ये तो आपके टेक्स्ट बुक में एकदम डिटेल में दिया है। ओके, ये देखो, ये है अपना पोलन पिस्टल इंटरेक्शन। इतना बड़ा थियोरी लर्न करने से अच्छा है आपको पोलन पिस्टल इंटरेक्शन का मीनिंग बताना है, पोलन ग्रेन कैसे रिकॉग्नाइज होता है और उसका यूज़ क्या है वो बताना है। तो इसको भी आप टारगेट की नोट से पढ़ोगे तो बहुत, देखो बड़े आंसर्स जो थ्री मार्क्स और चार मार्क के क्वेश्चन है ना, टारगेट की नोट से एक बार देखो, आपको बहुत ईजीली याद हो जाएंगे वो। और डबल फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस एक्सप्लेन करना और उसका सिग्निफिकेंस बताना है, तो प्रोसेस आपकी थ्योरी में दिया गया और सिग्निफिकेंस हमने अभी देखा था, ऊपर भी ये क्वेश्चन आया था सिग्निफिकेंस वाला। तो इस तरीके से आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। देखो मैं इस question Bank Solution की वीडियो में कुछ नया नहीं बता रही हूँ, ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें आपको पता है। आपको सिर्फ एक चीज़ करना है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो। ओके, और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके हमने जो फ्री पीडीएफ दिए हैं, फ्री टारगेट की नोट्स दिए हैं, वो नोट्स डाउनलोड करो। सो थ्री मार्क्स एंड फोर मार्क्स के क्वेश्चन के लिए आप पीडीएफ यूज़ कर सकते हो। वन मार्क और टू मार्क के क्वेश्चन के आंसर्स आपको डायरेक्ट टेक्स्ट बुक से मिलेंगे। मैं फिर से एक बार बोल रही हूँ, जिन्होंने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है वो लोग अगर एक्सरसाइज प्लस question Bank करेंगे तो वो लोग अप्रॉक्सीमेटली 65 टू 70% आराम से स्कोर कर सकते हैं। question Bank कैसे डाउनलोड करना है उसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, प्लीज़ खुद से question Bank डाउनलोड कर लो। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर ऐसे ही सॉल्यूशंस बाकी चैप्टर के भी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बोलो ma'am please upload other chapters also, तो मैं अदर चैप्टर्स अपलोड करूंगी। और अगर नहीं चाहिए आप खुद से कर सकते हैं तो भी बोलो कि ma'am we will do it on our own. दूसरे चैप्टर्स चाहिए तो बोलो ma'am please upload other chapters, नहीं चाहिए तो बोलो ma'am please don't upload other chapters या we will do it. Okay, चलो मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका काम जल्दी होना चाहिए, ठीक है। चलो ऑल द बेस्ट एवरीबॉडी, अच्छे से पढ़ाई करो, इधर उधर के वीडियोस देखने में टाइम पास मत करो, टाइम दो, पढ़ाई को टाइम दो, स्ट्रैटेजी वैटेजी कुछ काम नहीं आएगी अभी। ज़्यादा से ज़्यादा वन शॉट वीडियोस देखो और एक्सरसाइज लर्न करो अगर आपके पास टाइम नहीं है तो, ठीक है। चलो bye bye everybody, all the best, take care, see you soon, bye bye.